As a middle class Indian family मैं, आप, हम सभी हर महीने की ग्रोसरीज की शॉपिंग कहाँ से करते हैं? तो ये हम ज़्यादातर dmart, reliance स्मार्ट या फिर जियो मार्ट का ऐप यूज़ करके मंगवा देते हैं, राइट दोस्तों? तो अगर आप dmart and reliance smart में जाओ तो आपको पता है कि वहाँ पे आपको ऑलरेडी अच्छे खासे डिस्काउंट्स तो मिल ही जाते हैं। What if मैं आपको ये कहूँ कि इन डिस्काउंट्स के ऊपर आप और एक्स्ट्रा टेन परसेंट का कैशबैक निकाल सकते हो, तो ये आपको कैसा लगेगा? दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको यही ट्रिक बताने वाला हूँ कि जब आप नॉर्मली अपनी शॉपिंग करते हो तो आप बस इस ट्रिक का इस्तेमाल करें और आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट कैशबैक मिल जाएगा। एंड ये सिर्फ आज की बात नहीं है, ये आने वाले दिनों में, आने वाले महीनों में, आने वाले सालों तक आप इसका यूज़ कर सकते हो जब तक ये कैशबैक आपको अलाउड है तब तक। तो ये क्या है, इसके आप ये ट्रिक आप कैसे आप इसे अप्लाई करोगे एंड ये सारी चीज़ें आपको प्रूफ के साथ पता चलेगी। तो मुझे ऑलरेडी कैशबैक मिल चुका है, तो ये भी आप देखने वाले हो। सो, चलो चलते हैं मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे एंड आपके साथ ये ट्रिक शेयर कर दूं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें, जिससे उनका भी काफ़ी अच्छा खासा पैसा बच सकता है। सो, ये ट्रिक कौन सी है एंड आपको कैसे अप्लाई करनी है ये बताने से पहले आपको यहाँ इसका प्रूफ बता दूं कि ये सच में काम करती है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने रिलायंस स्मार्ट पे नब्बे रुपये का खर्चा किया था, ये नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को किया था सवेरे साढ़े सात बजे। यहाँ पे दोस्तों ये नौ रुपये का कैशबैक यहाँ पे काउंट कर लिया गया, जो मुझे एक्चुअली क्रेडिट हुआ यहाँ पे यूपीआई ऑफर कैशबैक के द्वारा छब्बीस मार्च को, एंड ये नौ रुपया ऐड हो गया। सेम तरीके से मैंने यहाँ पे और एक सिक्सटी रुपीज़ का मेरा बिल बना था, ये था ट्वेंटी ऑफ मार्च को सवेरे आठ बजे, जहाँ पे ये सिक्स रुपीज़ का कैशबैक काउंट कर लिया गया था एंड ये मुझे क्रेडिट हो गया ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को। और एक आपको प्रूफ बता दूँ dmart का, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने dmart में ये शॉपिंग करी है। ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को मैंने शॉपिंग करी एट सिक्सटी एट रुपीज़ की, जिसका मुझे यहाँ पे ये कैशबैक मिल चुका है ten percent cashback on D Mart. So ये तीन जो कैशबैक आए हैं ये आप देख सकते हो, ये तीनों यहाँ से आए, ये एक, ये दो एंड ये तीसरा। तो ये तीनों के मुझे यहाँ पे एग्जैक्टली टेन परसेंट का कैशबैक मिल चुका है। ये नाइन एटी फाइव का बिल, एट सिक्सटी एट का बिल, थ्री ट्वेंटी नाइन। यहाँ पे आप देख सकते हो नाइन्टी नाइन का कैशबैक, एटी सेवन का कैशबैक एंड थर्टी थ्री का कैशबैक। सो ये सारे जो कैशबैक्स हैं ये मुझे क्रेडिट हो चुके हैं सक्सेसफुली। तो अब ये ट्रिक एग्जैक्टली आप कैसे अपना सकते हो एंड आप इसमें से मैक्सिमम फ़ायदा कैसे निकाल सकते हो ये अब मैं आपको बता दूं। एंड ये सब कहाँ से पॉसिबल है अब आप सारी डिटेल्स जानोगे। दोस्तों अब यहाँ से वीडियो को ध्यान से देखेगा, गौर से देखेगा, कोई भी डिटेल को मिस आउट मत कीजिए। सो अब ये टेन परसेंट के कैशबैक का आपको फ़ायदा कहाँ कहाँ मिलता है ये आपको मैं यहाँ से बता दूँ। दोस्तों यहाँ पे लिखा है कि ten percent cashback and flat ten percent cashback when you pay using Junio card. So दोस्तों बेसिकली आपको ये सारी जगह पे आपको Junio के कार्ड से करनी है पेमेंट। एंड Junio के कार्ड को अप्लाई करने के लिए मैंने इसके link description and pin comment दोनों में ही दे दी है, जो मेरी रेफरल लिंक है, जिसका आपको भी फ़ायदा मिल जाएगा।
अब यहाँ पे आप देख पाओगे यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि ये वैलिड है Swiggy, Zomato, Grofers, Big Basket, Country Delight, Domino's, Zepto, Jio Mart, Frezo and Dunzo. यहाँ पे मैक्सिमम कैशबैक पर ट्रांजैक्शन है रुपीज़ हंड्रेड। सो यहाँ पे ये एक आपको सिंपल चीज़ समझनी है कि आपको जो भी ट्रांजैक्शंस करने हैं ना, ये आपको हज़ार रुपये के ऊपर नहीं करने हैं, क्योंकि आपको उस हज़ार रुपये के ट्रांजैक्शन पे टेन परसेंट का कैशबैक मिलेगा, तो फिर आपको यहाँ पे मैक्सिमम कैशबैक कितना मिल जाएगा, हंड्रेड रुपीज़ का। सो सिंपल है कि हर बार आप यहाँ पे टेन परसेंट बचा लोगे। ये तो हो गई इसकी बात। अब बात करते हैं ग्रॉसरीज़, या यूँ कहें कि जहाँ से हम हाई वैल्यू की चीज़ें खरीदते हैं उन चीज़ों के बारे में। जैसे कि यहाँ पे ये मेंशन्ड है कि गेट टेन परसेंट cashback and यहाँ पे ये वैलिड है Dmart, Reliance Smart, Apollo Pharmacy, Big Bazaar, Easy Day, Smart Point and all this things. तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, the maximum cashback per card swipe is rupees hundred, the maximum cashback per family in a month is up to rupees one thousand. अब आप इसका मैक्सिमम फ़ायदा कैसे ले सकते हो, तो ये तो हो गया तरीका। अब मैं बताता हूँ आपको ट्रिक। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि मेंशन है कि maximum cashback per card swipe is rupees hundred, तो इसी में छुपी है ये ट्रिक। वो ये कि दोस्तों फॉर एग्जांपल आप ये यहाँ पे कहीं पे भी आप शॉपिंग करते हो, चलो हम Dmart का एग्जांपल लेते हैं। तो अगर आप Dmart से आप शॉपिंग कर रहे हो एंड आपका बिल बन जाता है तीन हज़ार का, तो अब आपको क्या करना है कि आपको है ना बिलिंग काउंटर पे बोलना है कि जैसे ही आपके बिल का थाउजेंड रुपीज़ तक पहुंच जाता है तो उनको रुक जाना है एंड फिर आप उसकी पेमेंट कर दोगे। ठीक है, तो आप तीन हज़ार के बिल की आप पेमेंट कैसे करोगे, आप वन थाउजेंड इंटू थ्री टाइम्स आप अपने Junio कार्ड को स्वाइप करोगे। सो जैसे ही आप पहले थाउजेंड पे आप कार्ड को स्वाइप करते हो तो आपको मैक्सिमम कैशबैक जो हंड्रेड रुपीज़ मिलना है वो मिल जाएगा। सेम तरीके से आपका जैसे दूसरा जो आपने थाउजेंड रुपीज़ का आपने बिल बनवा लिया तो अगेन आपको उसका हंड्रेड रुपीज़ का कैशबैक मिलेगा। ऐसे करते करते आपको हर बार एवरी थाउजेंड रुपीज़ के बिल पेमेंट पे आपको ये कैशबैक मिल जाएगा। यहाँ पे मैक्सिमम कैशबैक पर फैमिली लिखा है thousand rupees. So that means कि आप एक सिंगल Junio का कार्ड यूज़ करके भी आप हर महीने दस हज़ार रुपये का खर्चा करो यहाँ पे इन सारी जगह पे टोटल मिला के, तो भी आप वहाँ पे आप थाउजेंड रुपीज़ तक आप जो है ईजीली आप कमा सकते हो पर कार्ड स्वाइप मैक्सिमम हंड्रेड को गिन के भी। एंड ये तो हो गई एक Junio कार्ड की बात। अगर आप ज़्यादा Junio कार्ड्स का यूज़ करके इन जगहों पे यूज़ करते हो तो आप ही समझ सकते हो कि आपको यहाँ पे हर बार टेन परसेंट कैशबैक का फ़ायदा मिले, तो यह आपके लिए कितना फ़ायदेमंद हो सकता है। सो दैट्स इट दोस्तों, यही है ये ट्रिक जिसका यूज़ करके आप अपना काफ़ी सारा पैसा बचा सकते हो हर महीने की आपकी मंथली ग्रॉसरीज या कपड़ों की शॉपिंग या खाने पीने की चीज़ों की शॉपिंग पे। एंड ये है इसका लाइव प्रूफ जो मैंने आपको बता भी दिया है इस वीडियो में। सो, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ज़रूर दबा दें एंड मुझे नीचे कमेंट्स में थैंक्स ज़रूर लिखें इस वीडियो के नीचे, जिससे मुझे मिलती है तगड़ी मोटिवेशन। जय हिंद, वंदे मातरम।